हेलो बच्चों, मैं NEHA SAIN nav bharti परिवार में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण का तीसरा प्रकरण जो है शब्द विचार। इससे पहले हम वर्णों के बारे में पढ़ चुके हैं और संधि के बारे में पढ़ चुके हैं। अब हम देखते हैं शब्द। शब्द क्या होते हैं, कैसे होते हैं, उन कौन कौन से प्रकार के होते हैं, उसी बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो क्या होता है शब्द विचार, आइए देखते हैं। एक या अधिक वर्णों से बनी हुई स्वतंत्र सार्थक ध्वनि शब्द कहलाता है। अर्थात जब हम वर्णों वर्णों में कौन कौन आते हैं, स्वर और व्यंजन, जब स्वरों और व्यंजनों का मेल करके शब्दों का निर्माण होता है तो वो एक सार्थक ध्वनि बन जाती है। अर्थात जब दो या दो से अधिक वर्णों का मेल किया जाता है तो उनसे उत्पन्न होने वाला सार्थक समूह ही क्या कहलाता है, हमारा शब्द कहलाता है। सार्थक क्यों कहा गया? क्योंकि निरर्थक शब्दों का हमारी हिंदी में कोई स्थान नहीं है। निरर्थक यानी मीनिंगलेस, मीनिंगफुल वर्ड्स को ही, मीनिंगफुल शब्दों को ही हमारी हिंदी में महत्व प्रदान है। जैसे अंग्रेजी भाषा में मीनिंगलेस शब्दों के लिए कोई स्थान नहीं है, ऐसे हिंदी भाषा में भी निरर्थक शब्दों के लिए कोई स्थान नहीं है। इसीलिए शब्द की परिभाषा अगर आप देंगे तो क्या कहेंगे, क्या लिखेंगे कि दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक मेल से बनी हुई सार्थक ध्वनियाँ या दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक मेल को क्या कहते हैं, शब्द कहते हैं। जैसे एक वर्ण से कोई निर्मित शब्द होता है, जैसे न, नहीं, व, और अनेक वर्णों से निर्मित होते हैं जैसे शेर, कमल, नयन, प्रासाद, सर्वव्यापी, परमात्मा। अर्थात कहने का तात्पर्य यहाँ यही है कि एक वर्ण भी होते हैं, एक वर्णों वाले शब्द भी होते हैं जिनके की अर्थ होते हैं। जैसे यहाँ पर न शब्द दिया हुआ है तो न किसका अर्थ देता है, नहीं का, व किसका अर्थ देता है, और का। ठीक है, तो ये यहाँ पर एक और एक से ज़्यादा दोनों वर्णों के बारे में बताया गया है। <coughs> शब्दों के भेद। शब्द कितने प्रकार के होते हैं? शब्द बहुत प्रकार के होते हैं, उनको अलग-अलग भागों में बांटा गया है। जैसे सबसे पहले आता है हमारा बनावट के आधार पर शब्द के प्रकार। इसे संरचना के आधार पर भी बोलते हैं। बनावट के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। क्या होते हैं रूढ़, क्या होते हैं यौगिक, यौगिक और क्या होते हैं योग रूढ़, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं रूढ़ शब्द। जो शब्द किन्हीं अन्य शब्दों के योग से न बने हों और किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हों वे रूढ़ कहलाते हैं। साधारण से शब्द, साधारण से शब्दों में से समझिए, जिस चीज़ को देख के, यानी किसी भी चीज़ को हम देखते हैं उसको देखते ही हमारे दिमाग में सबसे पहले जो नाम आता है उसके लिए, या जो चीज़ हमारे लिए जानकार है, हम जिसे जिस नाम से जानते हैं वही रूढ़ शब्द है। रूढ़ यानी कि परंपरा बन जाना, रूढ़ियाँ होती है ना, परंपरा बन जाना, रीतियाँ बन जाना। तो जैसे जैसे समाज में होता आ रहा है वैसे वैसे हम उनको करते जा रहे हैं, कार्य को करते जा रहे हैं, परंपराओं को निभा रहे हैं। ऐसे ही जैसे मैं पेंसिल से काम कर रही हूँ तो उस पेंसिल को आप पेंसिल ही कहेंगे, आप उसको दूसरा नाम से नहीं जानते हैं।
खिड़की है घरों में, दरवाजे हैं, चद्दर है, आपकी कॉपियाँ हैं, किताबें हैं, कपड़े हैं, तो उन सब के लिए एक नाम क्या है, स्थायी नाम हो गए हैं। तो वो स्थायी नाम ही क्या कहलाते हैं, रूढ़ शब्द कहलाते हैं, ठीक है। और आप इनके टुकड़े नहीं कर सकते, यदि आप इनके टुकड़े कर देते हो तो इनका कोई अर्थ नहीं निकलता है, ठीक है। जैसे कल, पर, इनमें क, ल, प, र का टुकड़ा करते हैं यहाँ पर। यदि कल और पर के टुकड़े करते हैं तो इनका कुछ अर्थ नहीं निकलता, ये निरर्थक हो जाते हैं और निरर्थक शब्दों का हमारी हिंदी में कोई स्थान नहीं है। आगे देखिए यौगिक शब्द। जो शब्द कई सार्थक शब्दों के मेल से बने हो वे यौगिक कहलाते हैं। आप इनके टुकड़े भी कर सकते हैं और जब आप इनके टुकड़े करेंगे तो दोनों शब्दों के अपने अलग-अलग अर्थ होते हैं, ठीक है। जैसे देवालय, देवधन आलय यानी देवताओं का स्थान, हिमालय हिमधन आलय, हिमालय हिम, हिम के रहने का स्थान यानी हिम का क्षेत्र, हिम का घर। ये सभी शब्द दो सार्थक शब्दों के मेल से बने हैं। रूढ़ शब्दों में तो क्या था, आप उनके टुकड़े नहीं कर सकते हैं, लेकिन यौगिक शब्दों में आप उनके टुकड़े भी कर सकते हैं और दोनों का अर्थ भी हो सकता है। आगे देखिए योग रूढ़ शब्द। वे शब्द यौगिक तो हैं लेकिन समान अर्थ को न प्रकट कर किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं, योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। ये दो यौगिक शब्दों से मिलकर बने हुए होते हैं लेकिन ये अपना अर्थ छोड़कर किसी तीसरे विशेष अर्थ की ओर इंगित करते हैं। जैसे बहुव्रीहि समास के अंदर होता है, दोनों पद अपना अर्थ छोड़ करके तीस, तीस, किसी तीसरे विशेष अर्थ की ओर दर्शाते हैं, किसी विशेष तीसरे अर्थ को दर्शाते हैं, तो यही क्या कहलाता है, योग रूढ़ कहलाता है। बहुव्रीहि समास के समस्त उदाहरण योग रूढ़ समास के योग रूढ़ शब्द के अंतर्गत आते हैं। जैसे पंकज, दशानन। अब पंकज सुनते ही आपके दिमाग में क्या नाम आया, पंक धन ज यानी कीचड़ में जन्म लेने वाला, पंक यानी कीचड़, ज यानी जन्म लेने वाला। तो पंकज यानी आपके दिमाग में ये चीज फिक्स है, कौन है पंकज, किसे कहते हैं पंकज? पंकज कहते हैं कमल को, ठीक है। और भी बहुत सारी चीजें होती हैं कीचड़ के अंदर खिलने वाली, लेकिन जो मेन शब्द जो माना गया है वो पंकज किसका पर्यायवाची माना गया है, कमल का पर्यायवाची माना गया है। दशानन, दशानन रावण को कहते हैं। अब यहाँ पर दश है आनंद, ना तो दश का कोई मीनिंग निकल रहा है ना आनंद का कोई मीनिंग निकल रहा है, दोनों अपना अर्थ छोड़कर किसी तीसरे अर्थ की ओर इंगित कर रहे हैं और वो क्या है, रावण, ठीक है। तो इसीलिए ये क्या हो गए, योग रूढ़ शब्द हो गए। आगे देखिए उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद। हमने अभी इससे पहले क्या पढ़ा, संरचना के आधार पर, बनावट के आधार पर शब्दों के भेद। अब हम देखते हैं उत्पत्ति के आधार पर शब्द भेद। उत्पत्ति के आधार पर अर्थात जब हमारी हिंदी उत्पन्न हुई, यानी हमारी हिंदी का जब जन्म हुआ, तो हिंदी से पहले हमारे जो संसार है, हमारा जो भारत है, इसके अंदर बहुत सारी भाषाएं बोली जाती थी। लेकिन सबसे पहले जो हमारे वेद लिखे गए उस समय पे हमारी जो भाषा थी उस समय वो वैदिक संस्कृत थी। वैदिक संस्कृत अर्थात वेदों की संस्कृत, वेदों की भाषा संस्कृत थी। उस संस्कृत को पढ़ पाना मुश्किल था, इसीलिए हाँ हमारे उस समय के जो आचार्यगण थे उन्होंने क्या किया, उस संस्कृत को सरल बनाने का प्रयास किया और उस वैदिक संस्कृत को सरल बनाकर उन्होंने लौकिक संस्कृत भाषा का उद्भव किया, उत्पन्न किया। उस लौकिक संस्कृत में उन्होंने रामायण है, महाभारत है, इन ग्रंथों का निर्माण किया और इन ग्रंथों के माध्यम से उन्होंने जो उस समय समाज में बोली जाती थी, बोलचाल की भाषा थी, बोलचाल की जो लौकिक संस्कृत थी, उसे उसको आधार बना करके उन ग्रंथों की रचना की। और उन ग्रंथों में वैदिक संस्कृत से भी कुछ शब्द लिए गए, तो वो संस्कृत के शब्द हमारे लौकिक संस्कृत में आए। फिर लौकिक संस्कृत के बाद में पाली भाषा आई, पाली के बाद प्राकृत आई, प्राकृत के बाद में अपभ्रंश आई, अपभ्रंश के बाद में शौरसेनी आई और शौरसेनी से हमारी हिंदी भाषा का जन्म हुआ। तो यहाँ तक आते आते हमारे हिंदी में बहुत सारे शब्दों का समावेश हुआ और वो शब्द कैसे आए, किस प्रकार से उन्हें हमें सम्मिलित किया, उसी आधार पर इन शब्दों का वर्गीकरण किया गया। तो उत्पत्ति के आधार पर सबसे पहले है तत्सम शब्द। वे संस्कृत के शब्द जो बिना किसी परिवर्तन के हिंदी भाषा में प्रयोग में लिए जाते हैं उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। अर्थात संस्कृत भाषा के वे शब्द जिन्हें हमने बिना चेंज किए, बिना कोई परिवर्तन किए उसे वैसे के वैसे हम हिंदी भाषा में काम में ले रहे हैं, वो क्या कहलाते हैं, तत्सम शब्द कहलाते हैं। जैसे अग्नि, जैसे क्षेत्र, वायु, रात्रि, सूर्य आदि। ठीक है, आगे देखिए तद्भव शब्द। जो शब्द रूप बदलने के बाद संस्कृत से हिंदी में आए हैं वह तद्भव कहलाते हैं। अर्थात तत्सम शब्द क्या थे, संस्कृत भाषा के शब्द जो बिना किसी चेंज के हमने काम में लिए। तद्भव शब्द क्या है, हमने अपनी सुविधा अनुसार उन तत्सम शब्दों में थोड़ा चेंज किया, थोड़ा परिवर्तन किया और थोड़ा चेंज और परिवर्तन करके हमने उसे हिंदी में काम में लिया, वो क्या हो गए, तद्भव शब्द हो गए। जैसे अग्नि है, अग्नि क्या है, तत्सम शब्द है। अग्नि को हमने अपने सुविधा अनुसार आसान बनाया, उसको आग कर दिया। फिर खेत, खेत को संस्कृत में क्षेत्र कहते हैं, तो तत्सम में क्षेत्र था, बोलने में कठिनाई हो रही थी, हमने अपने सुविधा अनुसार क्या कर दिया, उसे खेत कर दिया। रात्रि है, रात्रि को बोलने में कठिनाई हो रही थी, हमने उसे रात कर दिया। सूर्य है, सूर्य को बोलने में कठिनाई हो रही थी, हमने उसको सूरज कह दिया। चंद्रमा है, चांद, चंद्रमा है, चंद्र है, उसको हमने अपनी सुविधा अनुसार चांद कर दिया। अर्थात संस्कृत भाषा के वे शब्द जिन्हें परिवर्तन करके हमने अपनी सुविधा अनुसार उसको ढाला और उसे हिंदी में काम में लेने लगे, वो कौन से शब्द हो गए, तद्भव शब्द हो गए। ठीक है, आगे देखिए देशज शब्द।
क्षेत्रीय प्रभाव के कारण जो शब्द परिस्थिति व आवश्यकता अनुसार बनकर प्रचलित हो गए, वे देशज कहलाते हैं। इन शब्दों की एक विशेषता और है, इसे आप किसी भी भाषा में लिखेंगे तो इन्हें आपको ऐसे ही लिखना होता है। जैसे पगड़ी है, पगड़ी को अगर आप अंग्रेजी भाषा में लिखेंगे तो भी आप उसे पगड़ी ही इंग्लिश में P A ji R I ही लिखेंगे, पगड़ी ही लिखेंगे, ठीक है। तो वे शब्द जो क्षेत्रीय प्रभाव के कारण प्रचलन में आए और हिंदी भाषा में काम में आने लगे, वो क्या कहलाते हैं? देशज शब्द कहलाते हैं। क्षेत्रीय प्रभाव यानी एक लिमिटेड एरिया है, इनका सीमित क्षेत्र होता है, इनका उसी क्षेत्र में ये बोले जाते हैं, ठीक है। पगड़ी, गाड़ी, थैला, पेट, खटखटाना, हिनहिनाना, ठीक है, और लुगड़ी, ओढ़नी, ये सब क्या है? ये देशज शब्द हैं जो क्षेत्रीय बोली के कारण प्रभाव में आए हैं। आगे देखिए, विदेशी या विदेशज शब्द, जैसा कि नाम से पता पड़ रहा है, देशज यानी देश में जन्म लेने वाला और विदेशज यानी विदेशों से जन्म लेने वाला। विदेशी जातियों के संपर्क में उनकी भाषा के बहुत से शब्द हिंदी में प्रयुक्त होने लगे। ऐसे शब्द विदेशी अथवा विदेशज कहलाते हैं। जैसे हमारे भारत में बहुत सारे विदेशी आक्रांता आए, जिनमें मुस्लिम्स भी थे, जिसमें यहूदी भी थे, जिसमें पुर्तगाली भी थे, अंग्रेज भी थे। तो उनकी भाषा के कुछ शब्द हम लोगों ने ग्रहण करे और उन शब्दों को हम हिंदी भाषा में बिना किसी चेंज के, यानी जैसा उनकी भाषा में था वैसा का वैसा हम प्रयोग में लेने लगे, तो वो क्या कहलाए? विदेशी शब्द, विदेशज शब्द कहलाए। जैसे स्कूल अंग्रेजी भाषा का शब्द है, अनार, आम, कैंची, अचार, पुलिस, टेलीफोन। हिंदी संस्कृत के अलावा जितने भी शब्द हैं वो सब क्या कहलाएंगे? विदेशज शब्द कहलाएंगे। आगे देखिए, अच्छा बच्चों, इसके बाद में एक श-, एक और आता है जो आपको अधिकतर किताबों में नहीं मिलेगा, उन्हें संकर शब्द कहते हैं। संकर का मतलब होता है दो अलग-अलग भाषाओं के मेल से बनने वाला शब्द क्या कहलाता है? संकर शब्द कहलाते हैं। जैसे आनुवंशिकी का जो सिद्धांत था मेंडल का, उन्होंने क्या किया था, मटर के बौने और लंबे दोनों पौधों में संकर करवाया, संकर करके एक नए नए पौधे का निर्माण किया था। वैसे ही यहाँ पर भी हिंदी भाषा में दो अलग-अलग भाषाओं के शब्दों को मिला करके नए शब्द बनाए गए, जिसे क्या कहा जाता है, संकर शब्द कहा जाता है। जैसे रेल धन गाड़ी, रेलगाड़ी, ठीक है। अलग-अलग भाषाओं के, जैसे टिकट घर, टिकट के लिए घर, तो टिकट क्या है, अंग्रेजी शब्द है, घर क्या है, हिंदी शब्द है। तो ऐसे अलग-अलग भाषाओं के दो अलग-अलग भाषाओं के शब्दों को मिला करके जब नए शब्द का निर्माण किया गया तो वो क्या कहलाए, संकर शब्द कहलाए। आगे देखते हैं, अब है प्रयोग के आधार पर शब्द के भेद। किस प्रकार उन शब्दों को प्रयोग में लिया जाता है उसके आधार पर शब्दों को आठ भागों में बांटा गया है, जिनमें संज्ञा जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, सर्वनाम भी आपने पढ़ा होगा, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक।
आदि ये क्या है, प्रयोग के आधार पर शब्दों के प्रकार हैं। अब इनका जो वर्गीकरण किया गया है, इनको दो प्रकार से बांटा गया है। मतलब इनको प्रयोग के आधार पर दो भागों में बांटा गया है, विकारी और अविकारी शब्द। अब विकारी और अविकारी क्या होता है देखते हैं। जिन शब्दों का रूप परिवर्तन होता रहता है वे विकारी शब्द कहलाते हैं। अर्थात लिंग, वचन, काल के आधार पर जिन शब्दों में परिवर्तन उत्पन्न होता है, जिन शब्दों में विकार आ जाता है, विकार यानी कि उसमें कुछ प्रॉब्लम हो जाना, ठीक है, विकार होना, परिवर्तन हो जाना, तो उनमें जो चेंज हो जाता है वो तो हो जाते हैं विकारी शब्द। या विकार हो जाना यानी चेंज हो जाना, तो वो विकारी शब्द कहलाते हैं, ठीक है। जैसे कुत्ता, कुत्ते, कुत्तों। अब यहाँ पर कुत्ता जो शब्द है ये क्या है, यहाँ पर जो शब्द है पहला वाला ये एक वचन है, फिर बहुवचन है और फिर इस बहुवचन में भी चेंज हो गया। फिर मैं, मुझे, हमें, यहाँ पर भी मैं का, मैं क्या है, मैं, मुझे और हमें, ये भी परिवर्तित हो गया। अच्छा, अच्छे, खाता है, खाती है, तो क्रिया, क्रिया जो है यहाँ पे चेंज हो रही है, लिंग के अनुसार भी चेंज हो रही है, ठीक है, काल के अनुसार भी चेंज हो रही है और वचन के अनुसार भी चेंज हो रही है। तो जहाँ पर ये चीज़ें परिवर्तित हो जाती हैं वहाँ पर विकारी शब्द होते हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, ये क्या होते हैं, विकारी शब्द कहलाते हैं। आगे देखिए अविकारी शब्द। अब जैसा विकारी शब्द था परिवर्तन हो जाना, अब अविकारी जब इसमें अ उपसर्ग हमने जोड़ दिया तो अ किसका अर्थ देता है, नहीं का। तो जब लिंग वचन काल के आधार पर शब्दों में कोई परिवर्तन नहीं होता है वो क्या कहलाते हैं, अविकारी शब्द कहलाते हैं। जैसे यहाँ, किंतु, नित्य और हे अरे आदि, इनमें क्रिया विशेषण, संबंध बोधक अव्यय और विस्मय आदि बोधक अव्यय आते हैं। अविकारी जो होता है, अविकारी को अव्यय भी कहा जाता है, अव्यय शब्द भी इन्हें कहा जाता है। अव्यय यानी जिन्हें खर्च नहीं किया जा सकता, जिन्हें परिवर्तित नहीं किया जा सकता, वो क्या होते हैं, अविकारी शब्द, अव्यय शब्द कहलाते हैं। अर्थ के आधार पर शब्द के दो भेद हैं। अब हमने क्या क्या पढ़ लिया, हमने पढ़े बनावट के आधार पर, फिर हमने पढ़े उत्पत्ति के आधार पर, फिर हमने पढ़े प्रयोग के आधार पर, और अब हम पढ़ेंगे अर्थ के आधार पर शब्दों के भेद। अर्थ के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, सार्थक और निरर्थक। सार्थक शब्द क्या होते हैं, जिन शब्दों का कुछ ना कुछ अर्थ होता है वे सार्थक शब्द कहलाते हैं। जैसे रोटी, पानी, ममता, डंडा, मतलब जिन शब्दों के अर्थ हैं वो तो सार्थक हैं। स यानी स धन अर्थक यानी अर्थ के सहित। और निरर्थक शब्द क्या होते हैं, जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता है वे शब्द निरर्थक कहलाते हैं। जैसे रोटी वोटी, पानी वानी, चाय शाय, डंडा वंडा। आप बात, आप जब बात करते हैं किसी से तो आप इसी प्रकार तो बात करते हैं ना, खाना वाना खा लिया क्या, चाय शाय पी ली क्या, रोटी वोटी खा ली क्या। आप मुझे एक बात बताओ, आपने जो पहला शब्द बोला उसका अर्थ है, लेकिन उसके साथ में आपने जो दूसरा शब्द बोला क्या उसका कोई अर्थ है? नहीं। अर्थात जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता उन्हें निरर्थक शब्द कहते हैं।
अब है अर्थ के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण। अब जो अर्थ के आधार पर जो सार्थक शब्द है ना हमारे, वो कौन कौन से होते हैं? देखिए, विपरा, विपरीतार्थक शब्द यानी कि विलोम शब्द, विपरीत अर्थ प्रकट करने वाले शब्द, शब्दों को विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। जैसे अमृत का विष, सम्मान का अपमान, प्रश्न का उत्तर, आदर का अनादर या निरादर। फिर पर्यायवाची शब्द, ऐसे शब्द जिनके अर्थ समान हो पर्यायवाची शब्द कहते हैं। अंग्रेजी में इन्हें सिनोनिम्स भी कहते हैं। पानी के पर्यायवाची शब्द जैसे जल, नीर, अंबु, तोय। सूर्य के पर्यायवाची शब्द जैसे दिनकर, दिवाकर, भानु, भास्कर, आर्क, आदित्य, दिनेश, मित्र, मार्तंड, मंदार, पतंग, विहंगम, रवि, प्रभाकर, अरुण, अंशुमाली और सूरज भगत होते हैं। ठीक है। फिर है एकार्थक प्रतीत होने वाले शब्द, यानी शब्द देखने में तो एक जैसे लगते हैं लेकिन मतलब आपको लगता है उनका एक अर्थ है लेकिन वास्तव में उनका अर्थ अलग-अलग होता है। ऐसे शब्द जो देखने में एक दूसरे के पर्यायवाची लगते हैं लेकिन उनके अर्थ में भिन्नता होती है, वे एकार्थक प्रतीत होने वाले शब्द कहलाते हैं। जैसे ईर्ष्या और द्वेष, आपको लगते तो दोनों एक जैसे लेकिन दोनों के अर्थ अलग-अलग होते हैं। कैसे? ईर्ष्या का अर्थ होता है दूसरों की उन्नति को देखकर मन में होने वाली जलन, और द्वेष क्या होता है? किसी से शत्रुता शत्रुता का भाव होना। ठीक है। अपराध और पाप क्या होता है? अपराध और पाप दोनों भी एक जैसे लगते हैं लेकिन वास्तव में ये दोनों होते एक हैं क्या? नहीं, अलग-अलग होते हैं। कैसे? अपराध का मतलब क्या होता है? सरकारी कानून तोड़ना। जब हम गैर कानूनी काम करते हैं, सरकारी नियमों के विरुद्ध कार्य करते हैं तो वो अपराध होता है। और पाप क्या होता है? जब धर्म के अनुसार बनाए गए नियमों का उल्लंघन करते हैं, धर्म के नियमों को तोड़ते हैं, तो वो क्या कहलाता है? पाप कहलाता है। ठीक है। तो आपको अब ईर्ष्या, द्वेष, अपराध और पाप के बारे में पता पड़ा कि ये सब अलग-अलग चीजें होती हैं। सुनने में तो एक होते हैं लेकिन इनका अर्थ अलग-अलग होता है। आगे है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, इन्हें वाक्यांशों के लिए एक शब्द भी कहा जाता है। जिन शब्दों का प्रयोग पूरे वाक्य या अनेक शब्दों के स्थान पर किया जाता है उन्हें शब्द समूह के लिए एक शब्द या अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहा जाता है। जैसे जिसके आने की कोई तिथि ना हो, जिसकी आने की कोई निश्चित तिथि ना हो, उसे क्या कहेंगे? अतिथि, यानी अतिथि, यानी कि गेस्ट, मेहमान। जिसका आदि ना हो अर्थात अनादि, जिसका जन्म ना हो अजन्मा। आगे है समरूप भिन्नार्थक या श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो सुनने या पढ़ने में तो समान लगते हैं परंतु उनके अर्थ बिल्कुल अलग होते हैं। इन शब्दों को समरूप भिन्नार्थक शब्द कहते हैं, अर्थात वो सुनने में तो सेम होते हैं लेकिन उनके मीनिंग, उनके अर्थ अलग-अलग होते हैं। जैसे अनल और अनिल, बहुत बार प्रतियोगी परीक्षाओं में आया हुआ है ये प्रश्न अनल और अनिल का, और फेवरेट क्वेश्चन लगता है मेरे को तो ये प्रतियोगी परीक्षाओं का, क्योंकि हर परीक्षा में ये पूछा जाता है। अनल यानी आग, अनिल यानी वायु, वायु यानी हवा।
मेल यानी एकता और मैल यानी गंदगी, बेल यानी लता और बैल यानी एक पशु। आपको सुनने में तो एक जैसे लग रहे हैं, दिखने में भी एक जैसे लग रहे हैं, लेकिन इनके अर्थ वास्तव में अलग अलग होते हैं। अच्छा बच्चों, कैसा लगा आपको वीडियो? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा बताइएगा। अगले वीडियो में फिर उपस्थित होंगे आपके लिए नया पार्ट लेकर के, नया टॉपिक लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद।